हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करेंगे उसका नाम है ciprofloxacin और नीचे लिखा है Floxip जो इसका ब्रांड है। इसके अलावा इसे एक बहुत फेमस ब्रांड है नोविडेट, वो भी इसी ड्रग का ब्रांड होता है ciprofloxacin. यहाँ पे आप देख सकते हैं 500 mg। इसके अलावा भी इसकी डोजेज़ हैं, 100 mg में भी आती है, 250 mg है, 500 mg है और साढ़े सात सौ एम जी में भी ये टैबलेट्स अवेलेबल हैं। अच्छा, क्योंकि ये एक एंटीबायोटिक है तो जाहिर सी बात है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होंगे उनके लिए इस्तेमाल होती है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं एक्यूट साइनोसाइटिस, तो जो साइनोसाइटिस होता है जो हमारे चेहरे पे एयर स्पेसिस होती हैं अक्सर उनमें जो है इन्फ्लेमेशन हो जाती है, तो इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं आप 500 mg पर ओरल, यानी कि टैबलेट्स वगैरह में से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई इन्फ्यूज़न लगाना हो तो 400 mg का इन्फ्यूज़न भी लग सकता है। इसके अलावा बोन्स एंड जॉइंट इन्फेक्शन, तो अगर आपकी हड्डियों में कहीं पे इन्फेक्शन हो गया है तो हड्डियों के इन्फेक्शन के लिए 500 mg पर ओरल टैबलेट है 12 आवर्स, यानी कि दिन में दो बार टैबलेट लेनी पड़ती है फिर, या 400 mg का इन्फ्यूजन भी लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास बैक्टीरियल प्रोस्टेटाइटिस है, अब आप ये बात जानते हैं कि मर्दों में ग्लैंड होता है प्रोस्टेटिक ग्लैंड, तो वहाँ पे अगर कोई इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाती है, ऐसी कंडीशन में भी फिर क्रॉनिक होती है अक्सर, यानी लंबे अरसे तक होती है, तो आप जो है 500 mg की टैबलेट्स ले सकते हैं या 400 mg का इन्फ्यूजन लगा सकते हैं। लेकिन ये क्रॉनिक है तो तकरीबन एक महीना तक ये आपको रिजीम पूरी करनी पड़ती है। अच्छा, डायरिया हो गया। अब डायरिया इन्फेक्शियस भी होता है, नॉन इन्फेक्शियस भी होता है, लेकिन नॉन इन्फेक्शियस डायरिया के लिए आप ciprofloxacin यूज़ नहीं करते क्योंकि वहाँ पे इन्फेक्शन तो है ही नहीं। अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है तब आप इन्फेक्शियस डायरिया में 500 mg की ड्रग यूज़ करते हैं, तकरीबन 5 से 7 दिन, यानी एक हफ्ते तक आप ये टैबलेट्स यूज़ करते हो। सीवियर हो गया, बहुत ज़्यादा है, या साथ में बहुत पेन फील करें, न्यूरोपैथिक पेन, तो फिर टैबलेट से काम नहीं चलता, फिर इन्फ्यूज़न ही यूज़ करेंगे, 400 mg का इन्फ्यूज़न यूज़ करेंगे। पेट के अंदर के इन्फेक्शंस के लिए भी आप इन्फ्यूज़न इस्तेमाल करते हो, या फिर टैबलेट यूज़ करोगे तो 5 से 7 दिन तक टैबलेट यूज़ करोगे। अगर तो रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन यानी सांस की नाली के इन्फेक्शंस हो गए, उसके लिए और भी बहुत सारी अच्छी ड्रग्स हैं, लेकिन ciprofloxacin भी बहुत मुफीद ड्रग होती है। 500 mg पर ओरल यूज़ करते हैं, या अगर आईवी लगाना चाहें तो आईवी भी लगवा सकते हैं, और ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन में डोज 500 से बढ़ाकर 750 कर देते हैं। इसके अलावा नोजोकोमल निमोनिया भी है, यानी आप अस्पताल में गई, आप एडमिट हुए, लेकिन आपको पहले निमोनिया नहीं था, अस्पताल में एडमिट होने के बाद आपको निमोनिया हुआ है। इसका साफ मतलब है कि आपको अस्पताल में जो गंदगी है उसकी वजह से निमोनिया हुआ है, इसलिए हम इसको नोजोकोमल निमोनिया कहते हैं। तो उसमें फिर आप इन्फ्यूज़न लगाते हो 400 mg की तकरीबन 1 से 2 हफ्तों तक। इसके अलावा बहुत ज़रूरी यूटीआई, ख़ास करके यूटीआई में ही ciprofloxacin इन्फ्यूजन्स लगाई जाती हैं, यानी ख़वातीन में यूटीआई के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं तो वो ciprofloxacin लगवा लेती हैं। अच्छा, जिन लोगों को एंथ्राक्स का इन्फेक्शन हो गया है तो एंथ्राक्स की इन्फेक्शन में 400 mg की भी डोज़ लगाई जा सकती है या 500 mg की भी डोज़ लगवाई जा सकती है। इसके अलावा आपके पास होता है नॉन सिस्टिक फाइब्रोसिस। अब ये होता है जो आपके पास ब्लेडर होता है ना, जिसमें आपका यूरिन स्टोर होता है, तो ब्लेडर के अंदर अगर कोई इन्फेक्शन हो गया उस कंडीशन में भी आप इस ड्रग का इस्तेमाल करते हैं। स्पेसिफिकली बात करें तो 400 mg IV solution लगाती हैं, इन्फ्यूजन्स लगवाते हैं। अब इतनी ज़्यादा डोज है तो ऑब्वियस सी बात है कि कुछ एडवर्स इफेक्ट तो आएंगे, जैसे उल्टियाँ वगैरह होना, पेट में दर्द होना, डायरिया हो जाना, लिवर के ऊपर इसका एडवर्स इफेक्ट आ सकता है, या फिर क्रेटिनिन यानी कि किडनी के ऊपर भी एडवर्स इफेक्ट आ सकता है, रैशेज़ वगैरह भी आ सकते हैं। और ज़्यादातर जो बड़ी उम्र के लोग हैं ना, जो साठ साल से प्लस हैं, वो इन इस तरह की ड्रग्स को अवॉइड रखें क्योंकि उनको मसल्स वगैरह में भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सो ये आपके पास ड्रग थी ciprofloxacin.